अच्छा, ऐसा होता है ना कभी-कभी लाइफ में कि खूब भाग-दौड़ और मेहनत करने के बावजूद भी आप हर वक्त परेशानी में रहते हैं, एंजाइटी होती है और चिड़चिड़ापन होता है और ऐसा लगता है कि जैसे ज़िंदगी हाथ से छूटती जा रही है। तो कुछ यूँ कीजिए कि थोड़ा ठहर जाइए और ज़िंदगी को स्लो मोशन में चलने दीजिए ताकि जो हो रहा है वो साफ नज़र आए। ज़रूरी नहीं है कि बेतहाशा मेहनत और भाग-दौड़ ही आपको कामयाबी दिलाएगी। कभी-कभी सब कुछ स्विच ऑफ कर देना या फिर कुछ टाइम के लिए उसको पॉज़ कर देना, ये भी अच्छा होता है। को कहते हैं ना कि जैसे कोहरे में ज़्यादा दूर का नज़र नहीं आता, तो दूर का देखने के बजाय नज़दीक का देख लीजिए, थोड़ा धीरे चलिए, रास्ता अपने आप पार हो जाएगा। नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सभी का berealbesimple की एक और वीडियो में। और इस वीडियो की शुरुआत मैं कर रही हूँ पिछली वीडियो के ही अगले दिन से, जिस दिन मेरी बेटी का बर्थडे था। वीडियो मैंने आप लोगों के साथ शेयर की थी। तो उस दिन रात में मैंने दूध गर्म करके रखा था और बोला था कि इस पे ब-, काफ़ी मोटी मलाई आ जाती है। तो देखिए मैं वही दिखा रही हूँ आपको कि इस मलाई को मुझे कुछ भी नहीं करना पड़ा, बस मैंने चम्मच ली, उस मलाई को हटाया और इतनी मोटी मलाई इसमें आ गई है। तो ये मैं इकट्ठा करती हूँ और करीब हफ्ता दस दिन में इसको मैं जमा के इसमें से मक्खन निकालती हूँ और फिर उसका घी बनाती हूँ। तो घी भी मैंने बनाया था पिछली वीडियो में, वो रात में मैंने रख के, अ, मतलब रख के छोड़ दिया था और अब मैं उसको भी दिखाऊंगी आपको कि वो ठंडा हो चुका है और कितना अच्छा दानेदार घी बना है। तो यहाँ पे देखिए मैं यही दिखा रही हूँ आपको कि जब हम मलाई को चारों तरफ से थोड़ा ढीला करके रखते हैं ना फ्रिज में, जैसे मैंने लास्ट वीडियो में बताया था कि चाकू से चारों तरफ से उसको थोड़ा सा ढीला कर दीजिए, तो उससे क्या है कि जब आप मलाई निकालते हो तो वो भगोने के चारों तरफ बहुत ज़्यादा नहीं चिपकती। अच्छा, अब यहाँ पे देखिए घी ये ठंडा हो चुका है और जिस वक्त की ये वीडियो है, अ, करीब मतलब मैंने बताया था ना मार्च के फर्स्ट वीक की वीडियो है ये, उस वक्त थोड़ी सी ठंडक थी, हालांकि अभी भी है। घी आप रखो तो अभी भी जम जाता है घी, इतनी गर्मी नहीं आई है अभी, हालांकि अप्रैल का फर्स्ट वीक चल रहा है, लेकिन इतनी गर्मी नहीं आई है कि घी पिघल जाए, अभी भी घी जम जाता है क्योंकि रात में और सुबह थोड़ी ठंडक है। तो ये जम गया है घी और ये करीब एक किलो के आसपास घी निकला है, उसमें से एक किलो से थोड़ा बहुत ही कम होगा और बिल्कुल दानेदार घी बनता है ये। तो I am sure सभी अपने घर में मलाई से घी बनाते होंगे और बनाना भी चाहिए, क्योंकि देखिए आपके घर में दो किलो तीन किलो जितना भी दूध आता है उसकी जो मलाई होती है वो प्रॉपर यूज़ तो हो नहीं पाती, कोई पीता नहीं है। मेरे घर में तो कोई नहीं पीता है, सब उसको छान देते हैं। चाय में डालो तो भी वो बेकार जाती है, दूध में तो कोई पीता ही नहीं है। खैर, तो सबसे अच्छा तरीका है उसका घी बनाइए और देसी घी का आप रेट पूछ के देखिए, जो शुद्ध देसी घी है आप उसका रेट पूछ के देखिए, वो आपको करीब बारह सौ से पंद्रह सौ रुपये किलो मिलेगा। तो मान लीजिए कि आपके घर में पाँच हज़ार का भी दूध आ रहा है और आप महीने में अगर दो किलो दूध भी मतलब दो किलो घी भी निकाल पा रहे हैं दूध से तो मतलब सीधा सीधा आप देखिए कि ढाई से तीन हज़ार रुपये का तो आप घी ही निकाल रहे हैं उसमें से। तो एक पंथ दो काज हो जाता है। तो मैं तो यही रिकमेंड करूँगी कि हर कोई मलाई जमाए और घी निकाले। और प्लीज़ ज़्यादा दिनों की मलाई ना रखें, नहीं तो फिर बहुत स्मेल हो जाती है। एक हफ़्ते की मलाई आप बिलो लीजिए, काफ़ी होती है। मैं ऐसा ही करती हूँ, हर हफ़्ते मलाई बिलोती रहती हूँ, उसे इस्तेमाल करती रहती हूँ, फिर अगले हफ़्ते की मलाई इकट्ठी हो जाती है। इस बार थोड़े ज़्यादा दिन की हो गई थी क्योंकि बीच में मुझे घर जाना पड़ा था करीब एक हफ़्ते के लिए। अच्छा, पिछली वीडियो में मैंने दिखाया था ना आपको जब नान की रेसिपी शेयर की थी अफ़गानी पनीर की, तो इसलिए खाना बहुत सारा रखा हुआ था अगले दिन के लिए भी, मतलब सब्ज़ी रखी हुई थी, मैंने सिर्फ रोटियां बनाई थी दोपहर में। तो इतना ज़्यादा कुछ काम था नहीं आज लंच का, तो मैंने कुछ सब्जियां ली थी, उनको अब मैं सॉर्ट आउट करके रख रही हूँ। मटर निकाल के रखी हैं और धीरे धीरे करके मैंने मटर स्टोर करना शुरू कर दिया था मार्च के फर्स्ट वीक में ही। अभी तक तो मैं काफ़ी मटर स्टोर कर चुकी हूँ, किसी और वीडियो में दिखा दूँगी आपको। तो मटर को छील के उनको मैंने धोया है और धो के उनको मैंने छलनी में रखा हुआ है ताकि उनका पानी निकल जाए। साथ ही थोड़ी सी चुकंदर मैंने ली थी जो मैं खाती हूँ, अदरक लिया था उसको अच्छे से तोड़ के मैंने साफ़ किया है। जगह जगह जो अदरक की गांठ होती है ना उसके बीच में गंदगी फंसी रहती है। और यहाँ पे है बथुआ, जो लगभग समझ लीजिए सीज़न का लास्ट बथुआ था, वो मैंने धो के अच्छे से छलनी में डाल के रखा हुआ है और उसके नीचे एक और परात मैंने रखी हुई है और उसके नीचे कपड़ा रखा हुआ है। तो इतनी सेफ्टी के साथ ताकि पानी जो है वो काउंटर टॉप पे बिखरे नहीं, क्योंकि मुझे बड़ा मैसी लगता है वो सब जगह पानी पानी के छींटे जब हो जाते हैं। तो सारी सब्जियां मैंने साफ़ कर दी थी, अभी फ़िलहाल रखा हुआ है कि इनका पानी अच्छे से निकल जाए। और इस कपड़े को मैंने अच्छे से इसके नीचे बिछा दिया है सारी सब्जियों के, ताकि अगेन वही कि काउंटर टॉप पे गीला ना हो। तो सारा काम लंच का तो हो ही चुका था, उसको करने के बाद सारी रसोई की सफाई करने के बाद तब मैंने ये काम शुरू किया था। तो अदरक को जैसे देखिए मैंने दिखाया था, इस तरह से जहाँ जहाँ भी उसकी गांठें होती हैं ना उसको वहाँ से तोड़ के तब आप धोइए, क्योंकि इन गांठों के बीच में ना मिट्टी फंसी रहती है। फिर उसके बाद तो आप चाहो तो अदरक को बिना छीले भी इस्तेमाल कर लो, मैं बिना छीले ही इस्तेमाल करती हूँ, फिर ज़रूरी नहीं हो जाता कि आप अदरक को छीलो ही, बाकी आपकी मर्ज़ी है। लेकिन अगर अगर आपने अच्छी तरह से अदरक को धोया है ना तो फिर ज़रूरत नहीं होती उसको छीलने की। हाँ, अगर आप छीलते भी हो तो उन छिलकों को फेंकिए मत, उनको आप चाय में इस्तेमाल कर सकते हैं। तो फ़िलहाल यहाँ पे सब्जियों का काम सॉर्ट आउट हो गया है और मटर के छिलके और बथुए को साफ़ करने के बाद जो भी हरा वेस्ट निकला था वो मैंने सेफ रखा हुआ है एक पॉलीथीन में। सुबह मतलब अगले दिन या जब भी गायें आएगी तो मैं उसको दूंगी। पहले भी मैंने अपनी वीडियो में शेयर किया है आप लोगों के साथ कि सुबह सुबह गाय आती है तो मैं उसको दे देती हूँ। और ये देखिए बथुए में से अभी भी काफ़ी पानी टपक रहा है, इसीलिए मैंने इसके नीचे ये परात रखी हुई है। और आप भी ऐसा ही कीजिए प्लीज़ कि जो भी हरा वेस्ट है उसको डस्टबिन में मत डालिए, हो सके तो किसी जानवर को दे दीजिए, या फिर नहीं आप अगर दे सकते हैं तो आपके आसपास अगर कहीं कंपोस्ट बनता है जो हरी सब्जियों के छिलकों से बनता है या फलों के छिलकों से बनता है, तो आप वहाँ पर भी उसको दे सकते हैं। कोशिश कीजिए कि वो कूड़े में ना जाए। और यहाँ पे मैं आपको दिखा रही हूँ बथुआ, जैसे कि मैंने कहा कि सीज़न का लास्ट बथुआ था ये, तो धीरे धीरे इसके पत्ते देखिए लाल पड़ने लगे हैं, डंडियाँ भी लाल पड़ रही हैं। ये एक सिम्टम होता है कि अब बस ये लास्ट है, इसके बाद जो भी बथुआ आएगा वो खाने लायक आएगा नहीं। तो बस ये लास्ट था, इसको मैंने अच्छे से ब्लांच करके रखा था बाद में, और एज़ यूजुअल जैसे मैं उसके पराठे बनाती हूँ वही मैंने बनाए थे। तो इस तरह से पालक, बथुआ या कोई भी हरी जो पत्तेदार सब्ज़ी होती है ना, वो मेरे घर में कंज्यूम हो जाती है। पराठे बना लूँ या उसकी रोटी बना लूँ, और सबसे बेस्ट तरीका लगता है मुझे ये बच्चों को खिलाने का, क्योंकि इसमें बच्चे फिर कुछ भी आनाकानी नहीं करते, खासकर मेरा बेटा, क्योंकि उसको सब्जियां खिलाना मतलब महाभारत है, जबकि वो 20 साल का हो चुका है। उससे ज़्यादा आसानी से तो मेरी बेटी सब्ज़ी खा लेती है, लेकिन उसको अभी भी मुझे सब्जियां पीस के ही खिलानी पड़ती हैं। आप यकीन करेंगे कि उसको मटर और गाजर भी मैं पीस के ही खिलाती हूँ, उसका भी मैं या तो पराठा बना देती हूँ या कभी रोटी बना देती हूँ। और अगर कभी ऐसा होगा, मतलब अभी तक तो मैंने शूट नहीं किया इस बारे में कुछ भी, लेकिन हाँ जब भी कभी मैं मटर को पीस के या गाजर को पीस के पराठा बनाऊंगी ना, तो आप लोगों के साथ शेयर ज़रूर करूँगी। अच्छा, अभी मैं आपसे ना कुछ बातें करना चाहती हूँ। मेरा मन था बहुत दिनों से काफ़ी सारी बातें करने का, तो आप देखते रहिए। मैं फ़िलहाल दरी धो रही हूँ जो नीचे मैंने बिछाई होती है फ़र्श पे। तो फ़िलहाल बातें करने का क्या मन था कि ये देखिए, आजकल मैंने बड़ा सुना है कि ख़ास तौर से सोशल मीडिया पर ही, कि सब ना घर के कामों को बहुत फॉर ग्रांटेड लेते हैं, और आदमी फॉर ग्रांटेड लेते हैं तो समझ भी आता है, क्योंकि उनको उस काम का तरीका नहीं पता है या उस काम की ज़रूरत शायद उन्हें ज़्यादा समझ नहीं आती, तो समझ भी आता है कि आदमी उस काम को फॉर ग्रांटेड लेते हैं। लेकिन औरतें भी जब यही नज़रिया रखने लगती हैं तो फिर घर को आखिर संभालेगा कौन? और अगर संभालना नहीं था तो फिर घर बनाया ही क्यों था, बसाया ही क्यों था घर को? क्योंकि मैंने बहुत सी औरतों के विचार सुने हैं, और ये औरतों के विचार हैं, खास पर आप ध्यान दीजिएगा कि ये औरतों के विचार हैं, आदमियों के नहीं, कि घर को साफ़ सुथरा रखने से या टाइम पर खाना बनाने से या सबकी देखभाल करने से, सबकी चिंता करने से आपको कौन सा मेडल मिल जाएगा। तो क्या मतलब हुआ इस बात का कि आपको कौन सा मेडल मिल जाएगा? इसका मतलब तो सब काम मेडल लेने के लिए ही किए जाते हैं, या फिर जिस काम का कोई मेडल ना मिले उसकी कोई अहमियत ही नहीं होती। इस तरह से तो फिर आदमी भी यही कह सकते हैं ना कि भाई मुझे नहीं करनी जॉब या मुझे नहीं करना कोई भी बिज़नेस, मुझे कौन सा कोई मेडल मिल जाएगा। या फिर जो हमारे देश के जवान हैं, जो अपनी जान हथेली पर रख कर देश को बचाते हैं, हमें बचाते हैं, उनमें से भी क्या सबको मेडल ही मिलता है? कुछ एक को ही मिलता है ना, पर अपना फ़र्ज़ तो सभी निभाते हैं बिना मेडल के भी। तो ये कौन सी बात हुई कि घर का काम उतना ही करो जितना ज़रूरी है, ज़्यादा काम करने से आपको कोई मेडल नहीं मिल जाएगा। तो भाई धन्य है ऐसी सोच रखने वालों को, और मुझे बहुत प्राउड है खुद पर कि मेरी इस तरह की छोटी और कहना चाहिए घटिया सोच नहीं है। और यही वो सारे विचार हैं, सच बताऊं तो यही वो सारे विचार हैं जो एक home मेकर को, housewife को नीचा दिखाते हैं, उनको दूसरों से कमतर एहसास करवाते हैं, खासकर workingwomen जो खुद ऐसे विचार रखती हैं। मैंने बहुत सी वर्किंग वुमेन्स के विचार सुने हैं, वो कहती हैं कि हम सिर्फ housewife बनकर नहीं रह सकती, हमें तो घर से बाहर काम किए बिना, मतलब हम तो रह ही नहीं सकते घर से बाहर काम किए बिना, क्योंकि सिर्फ housewife housewife बनकर रहना उनकी पूरी एबिलिटी का यूज़ नहीं हो पा रहा है उसमें, मतलब <clears throat> इस तरह से वो बोलती हैं। और सिर्फ housewife बोलना ठीक है, मतलब आप housewife को सिर्फ हाउस housewife बोलते हैं कि सिर्फ housewife बनकर हम नहीं रह सकते, तो क्या ये ठीक है? क्योंकि वो ट्वेंटी फोर सेवन और तीन सौ पैंसठ दिन काम करती हैं। workingwomen की तरह उनको कोई सी एल या ई एल नहीं मिलती। मानती हूँ कि workingwomen पे जिम्मेदारी दोहरी होती है, मगर साथ ही ये भी तो सच है ना कि उनकी जिम्मेदारी को बांटने के लिए उनके हस्बैंड, उनके बच्चे सभी होते हैं, सभी उनकी हेल्प करते हैं। जैसे कि मैं housewife हूँ, मेरे बच्चे भी मेरी हेल्प करते हैं, लेकिन फिर भी उनको पता होता है कि मम्मी संभाल लेगी। लेकिन अगर मैं वर्किंग होती तो फिर बच्चे अपने आप ही हेल्प करने लग जाते। हालांकि बच्चों का घर के काम में हेल्प करना बिल्कुल भी बुरा नहीं है, करना चाहिए, मेरे बच्चे भी हेल्प करते हैं। लेकिन जब हम कहते हैं ना कि हम सिर्फ housewife बनकर नहीं रह सकते, तो इसका मतलब है कि आप साफ-साफ housewife को नीचा दिखा रहे हैं और बता रहे हैं कि मैं workingwomen हूँ, साथ-साथ घर भी संभालती हूँ, तो बस मैं ही आ, क्या कहना चाहिए कि एक तरह से ग्रेट हूँ। अच्छा, आपने बहुत से लोगों को कहते सुना होगा कि जैसे अगर housewife है और वो दिन में सो जाए, काफ़ी अपने काम से थकने के बाद अगर वो दिन में सो जाए तो बोला जाता है बड़े सुस्त हो, दिन भर सोते ही रहते हो, करते ही क्या हो। और workingwomen अगर दिन में सो जाए तो भाई वो बहुत थकी हुई है, ड्यूटी करके आई है, उसको घर वाले भी कुछ कहने से पहले दस बार सोचते हैं, क्योंकि वर्क वो workingwomen है तो उनमें ये लगभग लगभग सभी में मैंने देखा है ये एटीट्यूड होता ही है कि भाई मैं तो कमाती हूँ इसलिए अपने हिसाब से रहूँगी, अपने हिसाब से काम करूँगी। खैर, ये एक बहुत ही बड़ा टॉपिक है जो मतलब विस्तार से आप इस पे बात कर सकते हैं और करनी भी चाहिए। अगर आप इस बारे में बात करने में इंटरेस्टेड हैं या आपके कुछ विचार हैं इस बारे में, कोई प्रश्न है इस बारे में, तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। मैं भी अपने विचार और डिटेल में आप लोगों के साथ ज़रूर साझा करूँगी। तो फ़िलहाल आगे की क्लिप है उसी दिन की शाम की, मतलब मेरे बेटे के बर्थडे से अगले दिन शाम की। पिछले वीडियो में मैंने बताया था कि मैंने घर पे ही खाना बनाया था उसके लिए, उसको बहुत पसंद भी आया, लेकिन उसको एक्चुअली पिज़्ज़ा खाना था और थोड़ा बहुत कुछ बाहर का चटर-पटर, तो उसी के लिए हम लोग बाहर निकले थे और मेरे हस्बैंड भी थे साथ में, लेकिन उनको मैंने शूट नहीं किया ज़्यादा वीडियो में। तो हम लोग गैस भरवा रहे थे गाड़ी में, तो उस टाइम पे मैंने ये क्लिप शूट की थी। ये देखिए, एक पेड़ है और इसके छोटे-छोटे पत्तों से आपको ज़िंदगी का फ़लसफ़ा साफ नज़र आ जाएगा। जैसे छोटा बच्चा होता है, बिल्कुल छोटा सा एक पत्ता आपको दिखाई दे रहा है, फिर बच्चा थोड़ा बड़ा होता है तो वो पत्ता थोड़ा सा बड़ा हो रहा है, अभी भी थोड़ा कोमल है। जब वो थोड़ा यंग एज में जाता है तो उसकी रंगत कुछ और हो जाती है। जब वो 40-50 के आसपास आता है तो उसकी रंगत कुछ और हो जाती है, और जब वो करीब 70-80 के आसपास आता है तो कुछ इस तरह की उसकी रंगत हो जाती है, बिल्कुल डार्क। और फिर सबसे लास्ट में अंत में क्या होता है कि पत्ता गिर के पेड़ से झड़ जाता है, मर जाता है। और यही हमारी सबकी ज़िंदगी का भी चक्र है, जो बिल्कुल छोटे से नन्हे से पत्ते से शुरू होती है और आखिर में सबका यही अंत होना है कि पेड़ से गिर के उनको झड़ जाना है, मर जाना है, और ये सभी की ज़िंदगी की नियति है। तो यहाँ पे मैं किसी को डराना नहीं चाहती और ना ही कुछ अलग से ऐसा कुछ कहना चाहती हूँ कि जैसे किसी को डर लगे, लेकिन ये ज़िंदगी की नियति है और किसी भी पेड़ को देख के आप आसानी से ज़िंदगी का ये फ़लसफ़ा समझ सकते हैं। तो यहाँ पे है मेरी बेटी, जब हम पिज़्ज़ा के लिए गए थे और हस्बैंड अंदर नहीं आए थे एक्चुअली, वो गाड़ी में ही थे क्योंकि उनको ऐसा कुछ खाना नहीं था और उनको कुछ काम भी करना था अपना ज़रूरी। तो यहाँ पे है मेरी बेटी, उसने अपने कुछ पिक्स लिए, शायद पता नहीं कुछ स्नैपचैट करके कोई है ऐप, उस पे वो वीडियोस लेती है, सॉरी फ़ोटोज़ लेती है। मेरे भी उसने काफ़ी सारे फ़ोटोज़ लिए, तो मैं थोड़ी सी मतलब उदास टाइप कह लीजिए आप बैठी थी, उदास नहीं थी एक्चुअली, बस शायद थकी हुई थी। तो उसने कहा कि मम्मी चलो मैं आपके फ़ोटोज़ लेती हूँ, तो कुछ फ़ोटोज़ उदास के दिखेंगे आपको, थकी हुई के, चेहरे पे थकावट दिखी जाती है। कुछ फ़ोटोज़ में मैंने स्माइल भी की है और उस टाइम पे बिल्कुल हल्की हल्की सी वाली सर्दी थी, तो इसलिए मैंने ये एक शॉल टाइप है, शॉल तो क्या कहेंगे इसको, बिल्कुल ऐसा टेक्सचर है इसका जैसे मच्छरदानी का टेक्सचर होता है, मतलब खाली बस फैशनेबल है, ठंड वंड तो कुछ नहीं रुकती इससे, तो वो मैंने ओढ़ा हुआ था।
और इसको अपनी ये हुडी बहुत प्यारी है, मतलब अच्छा लगता है उसको हुडी पहनना, तो इसने ये हुडी पहनी हुई है। और ये हमारी बहुत खूबसूरत सी पिक्चर आई है उस दिन। मैंने इंस्टाग्राम पे भी इनको शेयर किया था। अगर आप इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो नहीं करते हैं तो berealbesimple के नाम से ही मेरा हैंडल है, वहाँ पे आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। और आते आते घर पे शायद हमें करीब 10 बज चुके थे। हालांकि शाम का खाना हम खा चुके थे, बहुत ही हल्का फुल्का दाल चावल ही हमने बनाए थे, कुछ ज़्यादा नहीं। लेकिन बच्चे हैं भाई, उनको थोड़ा बहुत ट्रीट देना ही पड़ता है, क्योंकि इससे पहले लास्ट टाइम बच्चों की ट्रीट हुई थी 25 दिसंबर को, तो करीब करीब 2 से 2.5 महीने हो चुके थे। तो अब बच्चों की ट्रीट की बारी थी। और ये है मेरा बेटा जो फ़ोटोज़ खिंचाने में बिज़ी है। ये सारे फ़ोटोज़ मेरी बेटी ने ही खींचे हैं उसके। और इन लोगों ने पिज़्ज़ा खाया था और शायद, उम, फ्रेंच फ्राइज़ भी थी साथ में, और थोड़ा बहुत मैंने भी खाया था। मुझे पिज़्ज़ा तो पसंद है, लेकिन फ्रेंच फ्राइज़ और बाकी सब नहीं पसंद आता, क्योंकि इनमें वो चीज़ इतना भर भर के डालते हैं ना, उनको लगता है कि चीज़ से ही सब कुछ स्वाद आएगा। तो इन दोनों भाई बहनों ने खैर खूब इंजॉय किया। और फिर घर आके मैंने ये क्लिप शूट की थी, एक्चुअली अगले दिन शूट की थी शायद, उस, उस दिन भी नहीं, अगले दिन शूट की थी। और ये है मेरी बेटी के बर्थडे गिफ्ट, जो मैंने पिछली वीडियो में बताया था कि मैं अगली वीडियो में शेयर कर दूंगी आप लोगों के साथ। ये है एक डेनिम की जैकेट, वो काफ़ी दिनों से कह रही थी, तो ये मैंने उसको दिलाई थी। और ये जीन्स तो आपने पिछली वीडियो में भी देखा था, आप उसने पहनी हुई थी लाइट ब्लू कलर की। और अभी जब मैं शूट कर रही थी ना, तो तब मैंने देखा इस पर कुछ धब्बे लगे हुए हैं, तो इसको मुझे दोबारा से धोना पड़ेगा। और इसी में, मतलब इसी तरह की 6 पॉकेट में जो ये आती है ना बच्चों की, इसी तरह में उसने एक ब्लू कलर भी लिया था, डार्क ब्लू कलर। तो ये 2 जीन्स उसके लिए आई थी, डेनिम की जैकेट उसके लिए आई थी, और जो टिफ़िन और बॉटल उसके लिए आई थी नई, वो तो मैं पिछली वीडियो में आप लोगों को दिखा ही चुकी हूँ। वो अच्छे से अपने स्कूल लेके जा रही है, इंजॉय कर रही है अपने टिफ़िन को और बॉटल को। तो ये जो जीन्स है ब्लू कलर की, ये भी लगभग ऐसी ही है, बस इसमें ये 2 फ्लैप लगे हुए हैं। ऐसा लगता है कि 2 पॉकेट हैं, लेकिन पॉकेट एक ही है, एक फ्लैप उन्होंने एक्स्ट्रा लगाया हुआ है, क्योंकि आजकल फैशन के नाम पे पता नहीं भाई क्या क्या चल रहा है। मतलब हम लोग छोटे थे तो हम लोगों को तो बस फ्रॉक पहनने को मिलती थी, या फिर थोड़े बड़े हो गए तो सीधा सूट सलवार। खैर अभी आते हैं वानी के एक और गिफ्ट पे। ये कप जो है उसका मैंने दिलवाया था उसको, बड़ा पसंद आया था उसको। और ये इतना बड़ा है ना कि इसमें आप करीब करीब मतलब समझ लीजिए एक पाव, जिसको 250 ग्राम हम कह सकते हैं, 250 एम एल, अ, इसमें पानी या दूध कुछ आता है, शायद ज़्यादा ही आता होगा। और जिस दिन से आया है ना, दूध तो दूध, वो पानी भी इसी में ही पी रही है। तो ये सब उसके गिफ्ट्स हैं। और टिफ़िन और बॉटल मैं आपको पिछली वीडियो में दिखा ही चुकी हूँ। और ये हैं उसकी फ्रेंड्स के दिए हुए कार्ड्स, जो उन्होंने अपने हाथों से बना के उसको दिए थे। बड़े प्यारे प्यारे कार्ड्स हैं। और इस पर देखिए उन्होंने उसकी बर्थडे डेट, डेट नहीं सॉरी ईयर गलत लिखा हुआ है, 5/3/2011, जबकि उसकी डेट है 5/3/2012। तो खैर कोई नहीं, इस गलती को ध्यान नहीं रखते, ध्यान देते हैं प्यारे प्यारे से कार्ड्स पर जो उसकी फ्रेंड्स ने उसको बना के दिए हैं।
तो यही थी मेरी आज की वीडियो जिसमें मैंने अपने कुछ विचार, अपनी कुछ बातें आप लोगों के साथ साझा की। मेरी बेटी के गिफ्ट्स जो पेंडिंग थे दिखाए बिना वो मैंने दिखाए और एक सिंपल सा रैंडम डे का व्लॉग आप लोगों के साथ शेयर किया। अगर अच्छा लगा हो किसी भी पॉइंट पे या आप लोगों के लिए हेल्पफुल रही हो ये वीडियो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अगर पसंद आई हो वीडियो तो लाइक they के मुझे मोटिवेट ज़रूर कीजिएगा। अगर पसंद नहीं आई है तो डिसलाइक भी आप ज़रूर कर सकते हैं। आ, मुझे खुशी होगी ताकि मुझे पता लगे कि मैं कहाँ गलत कर रही हूँ। चलती हूँ, दोबारा मिलूंगी आपसे, तब तक अपना ढेर सारा ध्यान रखिएगा आप लोग और मेरी वीडियोस को टाइम देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका।